हेलो फ्रेंड, मैं हूं मानिक पाइक, एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर हूं और आज मैं आपको सिखाऊंगा कैसे आप Google Keyword Planner के हिसाब से आप कीवर्ड जो है वो पार्टिकुलरली लोकेशन की कीवर्ड की डाटा आप कलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, अगर कोई लिखता है कि house shifting services in Pune या digital marketing company in Kolkata या कोई लिखते हैं फूड रेस्टोरेंट इन हैदराबाद, तो ये एक्चुअली लोकेशन के हिसाब से कीवर्ड होता है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ house shifting services in Pune, तो ये पुणे जो है, ये जो लोकेशन है, एक जो पर्टिकुलरली एक लोकेशन के हिसाब से आपको कीवर्ड सिलेक्ट करना पड़ता है, राइट। तो फ्रेंड, गूगल एक ऐसा टूल्स है, मतलब Google Ads जो ऐसा एक टूल्स है जहां पर आपको हर एक इंफॉर्मेशन, हर एक लोकेशन की इंफॉर्मेशन के जो सर्च टर्म और जो कंडीशन है वो आपको एक्यूरेट इंफॉर्मेशन दे देता है, राइट। फ्रेंड, एक प्रोफेशनल गूगल एडवर्टाइजर होने के नाते और आपको सबसे बेस्ट ऑफ बेस्ट कीवर्ड के हिसाब से अगर आप एड कैंपेन रन करना चाहते हो तो I hope कि मैं आपको ये सोल्यूशन मेरा वीडियो के अंदर, मेरा चैनल के अंदर मैं दे सकता हूँ। अगर आपने अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं पर्सनली आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि यहाँ पर सारे के सारे जो है डिजिटल marketing के ऊपर आपको ट्यूटोरियल क्लास और वीडियो मिलता रहेगा। और फ्रेंड, अगर ये वीडियो आप नया देख रहे हो तो प्लीज आप जो कीवर्ड प्लान प्लानिंग प्लानर जो टूल्स है ये अगर आप समझना चाहते हो तो प्लीज 54, 55 वाला सीरीज भी देख लीजिए। और यहाँ पर हम सीखेंगे कि कैसे जो मेरा जो डाटा है, जो हाउस शिफ्टिंग सर्विसेज है, ये हिसाब से मैं लोकेशन की कैटेगरी चेंज कर, कर सकता हूँ। तो फ्रेंड, आपने शायद देखा कि मैंने एक कीवर्ड प्लानर टूल्स, यहाँ पर आप टूल्स पे क्लिक करिए और कीवर्ड प्लानर जो है यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो इसके हिसाब से आपको दोनों डैशबोर्ड मिल जाएंगे, जहां पर फाइंड न्यू कीवर्ड और get search volume and forecast. तो यहाँ पर मैंने फाइंड न्यू कीवर्ड के हिसाब से मैं आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, राइट। तो एक कीवर्ड आपको लिखना होगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने लिखा हाउस शिफ्टिंग सर्विसेज, ये पैकर्स एंड मूवर्स कंपनी जो बिजनेस करते हैं उन लोगों के लिए एक कीवर्ड भी बहुत बढ़िया चलता है, राइट। और इसको जो प्राइस रेंज आप देख सकते हो। पर फ्रेंड, ये एक नॉर्मली लोकल क्लाइंट के हिसाब से इंडिया का जो सक्सेस टर्म्स है ये आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, राइट। तो मान के चलिए मैं पुणे के अंदर हूँ, राइट, या हैदराबाद के अंदर हूँ, तो आपको क्या करना होगा, लोकेशन जो टारगेट है ये यहाँ पर आपको लिखना होगा। फ्रेंड, आप शायद देखना भूल गए कि देखिए यहाँ पर एक लोकेशन है, मैं जूम कर देता हूँ, प्लीज आप थोड़ा सा ध्यान पे देखिए। ये जब लोकेशन है, ये लोकेशन की यहाँ पर जो एक पेंसिल बटन है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो टारगेट लोकेशन है वो आप यहाँ पर क्लिक करिए। तो फॉर एग्जाम्पल मैं पुणे से हूँ तो मैं यहाँ पर पुणे सिलेक्ट करता हूँ और जब पुणे में सिलेक्ट करूंगा तो पुणे महाराष्ट्र जो है ये आ जाएगा। और चलिए, मुझे इंडिया का जो डाटा है वो मुझे नहीं चाहिए और आपको नीचे आकर क्या करना होगा, सेव करना होगा। तो फ्रेंड, आप जब भी सेव करेंगे तो आपको जो कीवर्ड की जो सर्च टर्म्स है वो कीवर्ड की जो आइडिया देना चाहते हैं वो आपको बिल्कुल चेंज हो जाएगा, राइट। तो मूव देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो ना की हाउस मूवर्स इन पुणे। अब देखिए यहाँ पर जो कीवर्ड देगा, ये कीवर्ड के आप डाउनलोड कीवर्ड जो आइडिया है ये यहाँ पर क्लिक करके आपका जो कीवर्ड के पूरे डाटा है ये आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड अगर आप चाहते हो कि मैं लास्ट ट्वेल्व मंथ आई मीन एक साल की डाटा मुझे कलेक्ट करना चाहिए तो ये आप डाटा कलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे एक हफ्ता या लास्ट मंथ तक मुझे जो अवेलेबल कीवर्ड है वो मुझे चाहिए, तो वो भी गूगल आपको प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए फ्रेंड आज का जो मेन टॉपिक है कि आप कीवर्ड लोकेशन के हिसाब से आप कैसे कीवर्ड सिलेक्शन कर सकते हो ये मुझे देखना है। तो चलिए गूगल ने एक एक्सेल शीट मुझे दे दिया जहां पर लोकल कीवर्ड के हिसाब से जो कीवर्ड होना चाहिए वो आपको दे चुका है, राइट। तो फ्रेंड यहाँ पर कुछ कीवर्ड दे दिया। तो फॉर एग्जांपल आप जब कोई भी एड कैंपेन चलाएंगे तो आपका टारगेट जो लोकेशन है, for example target T A R G A T target location, ठीक है। तो मान के चलिए आपने टारगेट लोकेशन टारगेट किया पुणे, तो ये आपको लोकेशन था और मैंने एड कैंपेन के हिसाब से मैंने पुणे सिलेक्ट किया। और आपको क्या करना चाहिए, आपको यहाँ पर जो कीवर्ड डाटा मिल रहे हैं, देखिए यहाँ पर मिनिमम चार्ज ये उन लोकेशन के अंदर सिर्फ हाउस शिफ्टिंग सर्विस है दस लोग मंथली सर्च करते हैं, ये एक साल के अंदर भी ये क्लिक करता है। पैकर्स एंड मूवर्स के हिसाब से आप देखिए ओनली फॉर ए वन थाउजेंड है, ओनली अगर एक कीवर्ड लिखते हैं ये ईयरली सर्च होता है। हाउस एंड मूवर्स ये देखिए तो दस लोग, तो एक लोकेशन की टारगेट के हिसाब से होता है। अगर आप ऑल ओवर इंडिया कर देंगे तो आपको कितना देखने को मिलेंगे ये भी मैं आपको पूरा पूरा डिटेल्स क्लियर कर दूं, क्योंकि आपको पास और भी डाटा क्लियर हो जाए। तो लोकेशन के हिसाब से अगर कुछ भी नहीं रखेंगे, सिर्फ इंडिया कर देंगे तो इंडिया के हिसाब से आप देखेंगे कि पैकर्स एंड मूवर्स के कितना सारे सर्च होता है। तो ये अलग टाइप के डाटा आपको मिल जाएंगे। तो आप देखिए हाउस शिफ्टिंग सर्विसेज जो है ये तो मैंने कीवर्ड रह दिया, तो देखिए यहाँ पर हंड्रेड टू वन के हो गया। जो यहाँ पर कीवर्ड की जो इंफॉर्मेशन था ये सिर्फ दस था, पर इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो एक हजार है। तो लोकेशन वाइज आपको कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है, मतलब जितना लोग सर्च करते हैं उसका काउंटडाउन जो है टेन से हजार तक भी बढ़ जाते हैं। तो पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि लोकेशन हिसाब से अगर Google Ads कैंपेन आप चलाना चाहते हो तो कौन सा वाला कीवर्ड लोकेशन आप सिलेक्ट करना हो, कौन सा लोकेशन आप टारगेट करना चाहते हो, ये आपको डिसाइड करना होगा। और यही डिसाइड के हिसाब से आपको जो कीवर्ड के साथ वॉल्यूम वो कम हो जाता है। तो फ्रेंड मान के चलिए मैं हाउस शिफ्टिंग कीवर्ड है वो मैंने यहाँ पर लिखना चाहता हूँ, और इसके साथ जो मेरा कीवर्ड के हिसाब से जो टर्म्स एंड कंडीशन था, मतलब जो लोकेशन था वो था इन पुणे। तो यहाँ पर जब एड कैंपेन चलाएंगे तो वो जो एड कैंपेन के अंदर मैं जो कीवर्ड सिलेक्शन करूंगा तो यहाँ पर जरूर आप ये मेंशन कर दिया house shifting services in Pune, right. अब यहाँ पर देखिए पैकर्स एंड मूवर्स या packers and movers near me Pune या होम शिफ्टिंग या best packers and movers in Pune, तो ये लिखेंगे तो आपको साथ में ये आप पुणे जरूर मेंशन कर दीजिए, बिकॉज ये आपका सिर्फ पुणे लोकेशन के अंदर आप सर्विस दे सकते हो, राइट। तो फ्रेंड यहाँ तक तो आपको पूरा कंसेप्ट हो चुका है कि Keyword Planner के जो टूल है आप कैसे एक अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से आप कैसे आपको जो टारगेट लोकेशन है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सिलेक्ट करने के बाद गूगल आपको एक्यूरेट इंफॉर्मेशन और आपको जो कीवर्ड की जो डाटा है वो आपको साथ शेयर करता है। उसके साथ साथ आपको पता भी चलता है कि ये कीवर्ड की प्राइस आपको कितना बन सकता है, राइट। तो फ्रेंड आपको पूरा समझ में आ गया कि लोकेशन हिसाब से कैसे गूगल का कीवर्ड की डाटा और सर्च वॉल्यूम के हिसाब से प्राइस भी कमते रहते हैं, कम हो जाते हैं और ज्यादा हो जाते हैं। तो आई होप आपको पूरा समझ में आ गया। मिलते हैं नए एक वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।